Audio Jungle.
Kalka ki Awaz सबसे आगे सबसे तेज देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार।
दिल्ली में मेयर पद के लिए कई दिनों से काफी जद्दोजहद चल रही थी, लेकिन आखिर जीत सच्चाई की हुई और संवैधानिक तरीके से आम आदमी पार्टी का मेयर चुना गया। शैली ओबरॉय दिल्ली नगर निगम की मेयर चुनी गई। इसको लेकर आम आदमी पार्टी का मनोबल काफी ऊंचा हो गया और अब दिल्ली में प्रभावशाली तरीके से विकास होने की संभावनाएं बढ़ चुकी हैं। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता भी उत्साहित नजर आ रहे हैं। इसी प्रकरण के चलते आम आदमी पार्टी Kalka के स्थानीय कार्यालय में यह जश्न बड़ी धूमधाम से मनाया गया। लोहगढ़ स्थित आम आदमी पार्टी के कार्यालय में सभी कार्यकर्ता इकट्ठे हुए, ढोल बजाकर नाच गाकर खुशी का इजहार किया एवं जनता में लड्डू बांटे गए। जानकारी देते हुए आप नेता रंजीत उप्पल ने कहा कि जनता अब समझ चुकी है कि तानाशाही, धक्काशाही बिल्कुल नहीं चलेगी। इस देश में संवैधानिक तरीके से एवं लोकतांत्रिक तरीके से ही कार्य होगा। दिल्ली में आम आदमी पार्टी का मेयर बनना एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। इससे दिल्ली के विकास को गति मिलेगी। उन्होंने कहा, अभी आम आदमी पार्टी की सत्ता दिल्ली में और पंजाब में है। स्थितियां पूर्ण रूप से बदल रही है। जनता चैन और सुख का सांस ले रही है। आने वाला समय हरियाणा का है। आम आदमी पार्टी हरियाणा में आएगी और हरियाणा की भी रूपरेखा को बदल कर रख देगी। इस वक्तव्य के दौरान उनके साथ ईश्वर सिंह, कैप्टन अमरजीत सिंह, स्वर्णपाल सिंह, घनश्याम टकरा, नवीन चौहान, ओम सिंह कैंथ, गुरमेल सिंह मिला, बलविंदर पंच, रामनाथ, राजेंद्र मीना, विश्वनाथ सिंह, विकी गिल, बंटी सिंह मुख्य रूप से उपस्थित रहे।